Welcome to Chemistry Academy. Students, आज की वीडियो में हम बहुत ही अहम क्वेश्चन पढ़ेंगे। गौर से देखना, यहाँ पे एक एलिमेंट दिया गया है एल यू और आपसे कहा गया है कि इसकी एटॉमिक नंबर 71 है और इसका मास नंबर 175 है। बताएं इसके पास प्रोटॉन कितने होंगे, इसके पास इसके पास प्रोटॉन कितने होंगे, इसके पास न्यूट्रॉन कितने होंगे और इसके पास इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे। एल यू दिया गया और यहाँ पे 71 एटॉमिक नंबर है और 175 इसका मास नंबर है। आप लोगों ने ज़हन में रखना है कि ये जो 71 है, जो भी एटॉमिक नंबर होता है ना, एटॉमिक नंबर ये बराबर होता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन। कहने का मतलब है कि जितना एटॉमिक नंबर है उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे, उतने ही प्रोटॉन होंगे। दोनों के दरमियान कोई प्लस वगैरह का साइन नहीं है। जस्ट ये बता रहा हूँ कि जितने एटॉमिक नंबर है, जैसा कि एल यू के केस में ये 71 है, तो इसका मतलब 71 जो एटॉमिक नंबर है उतने इसके अंदर इलेक्ट्रॉन है, उतने इसके अंदर प्रोटॉन है। और आप लोग सिंपल इसको देख के कह सकते हैं कि ये जो एलिमेंट दिया गया ना, इसके पास 71 इलेक्ट्रॉन है और 71 ही इसके पास प्रोटॉन है। इसका मतलब शुरू पे देखिए प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन लास्ट पे, बीच में न्यूट्रॉन पूछे गए। इसका मतलब ये वाला 71 और ये वाला 71 आ रहा है, हमारे पास प्रोटॉन आ रहे हैं और साथ में ये इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं। अब बात करते हैं न्यूट्रॉन के बीच वाले की कि ये 104 कैसे आया। उसके लिए सिंपल आप लोगों ने क्या करना होता है कि जो मास नंबर दिया जाता है ना आपको, जैसे कि ये 71 है और ये 75 है, 175, तो आप लोगों ने मास नंबर से एटॉमिक नंबर माइनस कर देना है, यानी कि 175 से आप लोग माइनस कर दें 71, तो आपके पास फाइनल आंसर क्या आएगा, आपके पास फाइनल आंसर आएगा 104। तो इसका मतलब न्यूट्रॉन की तादाद के लिए मास नंबर में से एटॉमिक नंबर माइनस कर दें तो आपके पास नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स आ जाते हैं। न्यूट्रॉन्स के ऊपर ज़ीरो चार्ज है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन होगा हमारे पास ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। ये सभी के लिए जो भी आपको एलिमेंट दिया गया हो और उसका एटॉमिक नंबर और मास नंबर दिया हो, तो आप एटॉमिक नंबर से देख सकते हैं कि जितना एटॉमिक नंबर है उतने उसके पास प्रोटॉन होंगे और उतने उसके पास इलेक्ट्रॉन्स होंगे। और न्यूट्रॉन्स की तादाद के लिए मास नंबर में से आप लोगों ने एटॉमिक नंबर माइनस कर देना है, तो आपके पास न्यूट्रॉन्स आ जाएंगे। इसका मतलब ए ऑप्शन करेक्ट है। अगर आपको इस वीडियो की समझ आ गई है तो प्लीज़ मेरा चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें।